दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं कि कैसे रोजी पे डॉट कॉम में अपनी आईडी को कैसे एक्टिवेट करें। बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन आ रहा था, सर मुझे रोजी पे में कैसे आईडी को एक्टिवेट करें पेमेंट करके। सो that मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे अपनी आईडी को एक्टिवेट करते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले अपनी आईडी को मैं लॉगिन करता हूं। दोस्तों फाइनली मैं अपनी आईडी को लॉगिन कर लिया हूं। यहाँ पे हम थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे। थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमको डिपॉजिट पे क्लिक करना है। डिपॉजिट पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे दिख रहा होगा, थोड़ा सा मैं जूम आउट कर लेता हूँ। यहाँ पे आईएनआर का पेमेंट है, बिटकॉइन का पेमेंट है। आप आईएनआर पे सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे आप आईएनआर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको अमाउंट पूछेगा, कितना अमाउंट आपने कंपनी में भेजे हैं। तो यहाँ पे मैं अमाउंट अभी मैं भेजो भेजा हूँ बाईस सौ पचास रुपया। अमाउंट यहाँ पे जैसे फिल कर देंगे, जितना अमाउंट भेजे हैं उतना ही अमाउंट आप डालिएगा। यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करते हैं। दोस्तों मैं कंटिन्यू पे जहाँ जैसे यहाँ पे क्लिक किया तो कंपनी का क्यूआर कोड आपके सामने यहाँ पे दिख रहा है। कंपनी से जो भी आप वॉलेट यूज करते हैं आप वॉलेट के थ्रू यहाँ पे पैसे भेज सकते हैं। कंपनी के जो अकाउंट नंबर है, यस बैंक के कंपनी का अकाउंट नंबर है, कंपनी का नाम है Rozipay blockchain technology, account number है, आईएफएससी कोड वगैरह, यहाँ से आप पेमेंट कर सकते हैं। अब राइट हैंड साइड में यहाँ पे आप दे, देखेंगे, यहाँ पे दिख रहा है फंड डिपॉजिट रिक्वेस्ट, यानी कि आप रिक्वेस्ट लगाएंगे तो यहाँ पे ट्रांजैक्शन आईडी, आई मीन जो यूटीआर नंबर होता है, यहाँ पे आप डालेंगे। तो मैं कॉपी किया हूँ तो यहाँ पे मैं पेस्ट कर देता हूँ। फाइनली दोस्तों मैं यहाँ पे पेस्ट कर दिया हूँ। मैं एक फ़ोटो स्लिप अपलोड करता हूँ, यहाँ पे मैं अपलोड कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे मैं स्लिप को अपलोड कर दिया। अपलोड करते ही यहाँ पे आपको कंफर्म पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। दोस्तों मैंने कंफर्म पेमेंट पे जैसे क्लिक किया, अब यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आपका जो है यहाँ पे स्लिप व्यू करके भी चेक कर सकते हैं। अब हम आ जाते हैं अपनी आईडी को ये करने के लिए, एक्टिवेट करने के लिए। यहाँ थ्री लाइन पे जैसे क्लिक करेंगे, यहाँ पे थ्री लाइन क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं ई माई ई वॉलेट में। ई वॉलेट पे जैसे क्लिक करेंगे, पैकेज एक्टिवेशन, यहाँ पे पैकेज एक्टिवेशन करेंगे। फाइनली दोस्तों आप देख सकते हैं हमारे वॉलेट में तीस डॉलर जो हमने डिपॉजिट किए थे, जस्ट विद इन वन सेकेंड के अंदर अकाउंट में आ गया है। अब मैं एक आईडी एक्टिवेट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं एक आईडी एक्टिवेट कर लेता हूँ।
कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट करते हैं। दोस्तों मैं यहाँ पे आईडी एक्टिवेट करने पैकेज तीस डॉलर सेलेक्ट करना है, यहाँ पे नाम बता देता है, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं confirm payment are you sure want to activate your account. यहाँ पे मुझे एक्टिवेट करनी है तो कंफर्म पेमेंट पे जैसे क्लिक करेंगे तो दोस्त देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे फाइनली अपनी आईडी एक्टिवेट हो चुकी है। और दोस्तों यही सेम मेथड आपको यूज़ करना है, बहुत ही इजी वे है यहाँ पे पेमेंट करने के लिए और विड्रॉ भी करने के लिए। विद इन वन सेकेंड के अंदर आपके अकाउंट में पैसा क्रेडिट हो जाता है। तो I hope कि ये वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिले होगा। दोस्तों फिर, फिर नए, नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।